तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमसे क्या पूछा गया, calculate the mole fraction of ethylene glycol in a solution containing 20% of ethylene glycol by mass. तो हमें यहाँ पे क्या करना है, मोल फ्रैक्शन कैलकुलेट करना है किसका, ethylene glycol का, जो कि हमें यहाँ पे सॉल्यूशन में सिर्फ 20% दे रखा है। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो हम यहाँ पे मान के चलते हैं कि हमारा जो सॉल्यूशन है वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, 100 ग्राम होगा। तो हम यहाँ पे एज्यूम कर लेते हैं। एज्यूम हम यहाँ पे क्या करेंगे कि जो हमारे यहाँ पे सॉल्यूशन होगा वो हमारे यहाँ पे टोटल सॉल्यूशन जो होगा वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, 100 ग्राम होगा, जिसमें से हमारे यहाँ पे 20% क्या था, ethylene glycol था। तो 100% में से 20% मतलब ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 20 ग्राम हो जाएगा। क्या हो जाएगा हमारे यहाँ पे ethylene glycol, जो कि जिसका फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, C2H6O2 होता है। एंड इसके बाद जो हमारे यहाँ पे बचेगा वो हमारे यहाँ पे सिंपल क्या बचेगा, वाटर बचेगा। तो 80 ग्राम हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, वाटर हो जाएगा। तो हमें यहाँ पे निकालना क्या है, मोल फ्रैक्शन निकालना है। एंड मोल फ्रैक्शन निकालने से पहले हमें यहाँ पे मोलर मास पता होना चाहिए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मोलर मास निकाल लूंगा। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ molar mass of molar mass of ethylene glycol C2H6O2। तो जो यहाँ पे कार्बन का मास होता है वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, 12 होता है। एंड यहाँ पे क्या है, सी टू है, तो हम यहाँ पे 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, प्लस हाइड्रोजन का 1 होता है एंड यहाँ पे 6 हाइड्रोजन है तो 6 से कर देंगे, प्लस ऑक्सीजन का यहाँ पे 16 होता है एंड यहाँ पे 2 ऑक्सीजन रखे थे, यहाँ पे 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे। टोटल हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 24 प्लस 6 प्लस यहाँ पे कितना हो जाएगा, 32 हो जाएगा। 24 एंड 6 हमारे यहाँ पे 30 एंड यहाँ पे 32, टोटल हमारे यहाँ पे हो जाएगा 62 ग्राम पर मोल। अब हम यहाँ पे मोल्स निकाल सकते हैं, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे moles of ethylene glycol C2H6O2। तो इसका फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, मास अपॉन मोलर मास। क्या होता है हमारे यहाँ पे, मास अपॉन मोलर मास होता है। मास हमें यहाँ पे कितना गिवन है, 20 ग्राम गिवन है, तो हम यहाँ पे 20 ग्राम लिख लेंगे। एंड मोलर मास अभी हमने यहाँ पे कितना निकाला, 62 ग्राम पर मोल। तो जो हमारा आंसर आएगा वो हमारा सिंपल मोल में आएगा। अब हम यहाँ पे इसको डिवाइड कर लेते हैं, तो हमें यहाँ पे क्या करना है, 20 को 62 से डिवाइड करना है, पॉइंट लगा के जीरो लिख सकते हैं। एंड इसके बाद हमें यहाँ पे 3 से करना पड़ेगा, थ्री टू ज़ा सिक्स एंड यहाँ पे आ जाएगा 18, यहाँ पे हमारे कितना बचेगा, 14 बचेगा, पॉइंट लगा हुआ जीरो लिख सकते हैं। इसके बाद हमें यहाँ पे 2 से करना पड़ेगा, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, टू टू ज़ा फोर एंड सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो यहाँ पे हमारा बचेगा 16, पॉइंट लगा हुआ है जीरो लिख सकते हैं। एंड इसके बाद हमें यहाँ पे फिर से 2 से ही करना पड़ेगा। इसका जो आंसर आएगा वो हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, zero point three double two mole आ जाएगा। एज इट इज हम यहाँ पे वाटर का मोल्स निकाल लेंगे, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ moles of water, moles of water, जो कि हमारे यहाँ पे क्या होगा, मास अपॉन मोलर मास। तो वाटर का जो मास होगा वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, 80 ग्राम होगा। और मोलर मास हमारे यहाँ पे वाटर का क्या होगा, जैसे कि यहाँ पे वाटर का फॉर्मूला होता है एच टू ओ, तो यहाँ पे हमारे कितने हैं, 2 हाइड्रोजन, तो ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, 1 मल्टीप्लाई 2 एंड ऑक्सीजन का मास हमारे यहाँ पे क्या होता है, 16 होता है, तो टोटल हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 18 हो जाएगा।
तो 18 ग्राम पर मोल एंड ऊपर हमारे यहाँ पे 80 ग्राम था। इसको सिंपल हम यहाँ पे डिवाइड कर लेते हैं। हमें यहाँ पे क्या करना है, 80 को 18 से डिवाइड करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे 4 से कर लेंगे तो यहाँ पे हमारा कितना आ जाएगा, 72 आ जाएगा एंड यहाँ पे हमारा 8 बचेगा, पॉइंट लगा के जीरो लिख सकते हैं। दोबारा हमें यहाँ पे 4 से करना पड़ेगा, दोबारा 72 आएगा, फिर यहाँ पे 8 आ गया। तो ये ऐसे रिपीट होता रहेगा। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं 4.444 मोल आ जाएगा। तो हमने यहाँ पे क्या करा, दोनों का मोल्स निकाल लिए। क्वेश्चन में हमें यहाँ पे क्या पूछा गया था, mole fraction पूछा गया था। अब मैं यहाँ पे mole fraction का फॉर्मूला लिख लूंगा। तो mole fraction को हम यहाँ पे एक्स से डिनोट करते हैं एंड mole fraction हमें यहाँ पे किसका निकालना है, ethylene glycol का। तो यहाँ पे सिंपल मैं ग्लाइकोल लिख दूंगा एंड इसका जो यहाँ पे फॉर्मूला होता है वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, moles of ethylene glycol C two H six O two divided by हमारे यहाँ पे क्या होगा, moles of ethylene glycol C two H six O two plus हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, मोल्स ऑफ वाटर हो जाएगा, मोल्स ऑफ वाटर या कह सकते हैं एच टू ओ। तो जो हमारे यहाँ पे मोल्स ऑफ ethylene glycol था वो हमारे यहाँ पे कितना निकल के आया था, 0.322 निकल के आया था, divided by moles of ethylene glycol 0.322 plus हमारे यहाँ पे मोल्स ऑफ वाटर जो कि हमारे यहाँ पे कितना था, 4.444 मोल था। ये दोनों भी हमारे किस में थे, मोल में थे। तो हम यहाँ पे लिख देंगे ये दोनों भी हमारे मोल में हो जाएंगे। अब सिंपल यहाँ पे मैं ऐड कर लेता हूँ दोनों को। तो मैं ऊपर ऐड कर लेता हूँ, यहाँ पे क्या था 4.444 0.322। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 426 426 437 एंड 4.766 हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 0.322 डिवाइडेड बाय हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, 4.766 एंड मोल से मोल हमारे यहाँ पे कट जाएगा। अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे भी 3 डिजिट बाद पॉइंट लग रहे हैं, यहाँ पे भी 3 डिजिट बाद पॉइंट लग रहे हैं, तो पॉइंट से पॉइंट हम यहाँ पे रिमूव कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, दोनों को डिवाइड कर लूंगा। तो डिवाइड करने के लिए मैं यहाँ पे ये वाली चीज रफ कर देता हूँ। तो ये हमारे यहाँ पे क्या था, 322 डिवाइडेड बाई ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 4766। पॉइंट लगा के हमें यहाँ पे जीरो लेना पड़ेगा। ये अब भी यहाँ पे डिवाइड नहीं हो सकता तो हमें यहाँ पे एक और जीरो लेना पड़ेगा। अब हम यहाँ पे इसको डिवाइड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे किससे करना पड़ेगा, 6 से करना पड़ेगा। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स का सिक्स, थ्री कैरी चला गया, सिक्स सिक्स thirty six and thirty nine, three carry चला गया, सेवन सिक्स फोर्टी टू, फोर्टी टू एंड थ्री यहाँ पे फोर्टी फाइव, फोर कैरी चला गया, सिक्स फोर ट्वेंटी फोर एंड यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी एट। अब यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, 10 में से सिक्स गए फोर, नाइन में से नाइन गए इलेवन में से एट गए थ्री एंड यहाँ पे हमारा कुछ भी नहीं बचेगा, पॉइंट लगा हुआ है जीरो लिख सकते हैं। इसके बाद हमें यहाँ पे किससे करना पड़ेगा, सेवन से करना पड़ेगा। सेवन सिक्स फोर्टी टू का टू, फोर कैरी चला गया, सेवन सिक्स फोर्टी टू एंड यहाँ पे फोर्टी सिक्स, फोर कैरी चला गया, सेवन सेवन फोर्टी नाइन एंड फिफ्टी थ्री, फाइव कैरी चला गया एंड सेवन फोर ट्वेंटी एट एंड फाइव हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, थर्टी थ्री हो जाएगा। तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ रहा है, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स सेवन। तो इसको हम यहाँ पे अप्रॉक्स में क्या लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स एट लिख सकते हैं। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स एट आ जाएगा। तो ये हमारे यहाँ पे मोल फ्रैक्शन निकल के आ चुका है किसका, ethylene glycol का। अगर यहाँ पे मोल फ्रैक्शन ऑफ वाटर पूछा गया होता तो हम यहाँ पे क्या करते, सिंपल एक में से सब्ट्रैक्ट कर देते तो वो हमारे यहाँ पे मोल फ्रैक्शन ऑफ वाटर निकल के आ जाता। तो इसको हम यहाँ पे कैसे लिख सकते हैं, तो मोल फ्रैक्शन ऑफ वाटर, तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाता है, वन सब्ट्रैक्टेड बाय जो हमारे यहाँ पे mole fraction of ethylene glycol निकला है, इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे जीरो पॉइंट जीरो सिक्स एट। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, इसको भी मैं यहाँ पे सॉल्व करके दिखा देता हूँ। तो इसको हमें यहाँ पे वन से सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, वन के आगे हमें यहाँ पे तीन जीरो लगाने हैं, पॉइंट लगा के लगा सकते हैं। इसके बाद जीरो पॉइंट जीरो सिक्स एट, तो इसको हम यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, देखते हैं यहाँ पे कितना आएगा। टेन में से एट गए टू, नाइन में से सिक्स गए थ्री, एंड ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, एंड यहाँ पे बचेगा जीरो। तो ये हमारा कितना आ गया, zero point nine three two, zero point nine three two. तो ये हमारे यहाँ पे किसका निकल के आ गया, mole fraction of water, and ये हमारे यहाँ पे क्या था, mole fraction of ethylene glycol. हमें यहाँ पे क्वेश्चन में ethylene glycol का निकालना था और इसका आंसर हमारे यहाँ पे कितना आया था, zero point zero six eight. Water का भी इस तरीके से निकाल सकते थे। होप आपको इस क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।